जीवन रहस्य यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है धन, पैसा, तरक्की, उन्नती ये शब्द सुनने के बाद सब के मन में ये विचार जरूर आता है कि हमें जल से जल धन मिल जाए, तरक्की मिल जाए, उन्नती मिल जाए लोग कहते हैं धन कमाना इतना असान काम नहीं है लेकिन मैं कहता हूँ धन प्राप्त करना बहुत आसान भी हो सकता है बस सपने देखिए, धन तो आपको मिल ही जाएगा आज हमारा विशे यही है हम आपको बताएंगे कि सपने में क्या-क्या चीजे देखने से आपको धनलाब हो सकता है सपने में आग जलाकर भोजन बनाना अगर आप सपने में देख रहे हैं कि आप आग जलाकर भोजन बना रहे हैं तो आपके पेट के साथ सत्स आपकी जेब भी भरने वाली है, क्योंकि इस सपने का अर्थ है आपको धनलाब होने वाला है, या आपको नोक्री में तरक्की मिलने वाली है. ये सुनकर आपको बहुत अजीब लगेगा कि अगर आप सपने में दो महिलाओं को गले लगते हुए देखते हैं तो धन प्राप्ती आपको होने वाली है ये धन प्राप्ती का संकेत है वैसे हिंदू धरम में इस्तरी को लक्ष्मी का रूप माना गया है तो ऐसे में लक्षमी को गले लगते देखने पर आपको धन प्राप्ती हो सकती है सपने में उस्तरे का परियोग करते हुए देखना अगर आप सपने में उस्तरे का परियोग करते हुए देख रहे हैं तो इसका अर्थ है कि आपको यात्रा में धन लाब हो सकता है तो अगर आपने ऐसा सपना देखा है तो आप अपना सूटकेस बांद लीजिए सपने में उधार लेना या देना अगर आप ऐसा सपना देख रहे हैं जिसमें आप किसी को उधार दे रहे हैं या ले रहे हैं यह सपना यही संकेत देता है कि आपको धनलाब हो सकता है गरम होने वाली है मेरे कहने का मतलब है आपको धन लाब होने वाला है आपकी जेबें धन से भरने वाली हैं सपने में कन्या को देखना हिंदू धरम में कन्या को देवी का रूप कहा गया है अगर आप इस देवी को सपने में देखते हैं तो उस देवी का आश्रिवाद आपक को धन की प्राप्ति होगी आपके धन में वृद्धी हो सकती है सपनों से जुड़े ऐसे ही और रहस्यों को जानने के लिए हमारा चैनल सस्क्राइब करें वीडियो को लाइक एंड शेयर करें